मैं Vishnu Gopal, हिंदी अध्यापक, Mother Athena School बदायूं। प्यारे बच्चों, आज हम आपकी कक्षा सात की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत का उन्नीसवां पाठ आपके सामने लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। पाठ का नाम है आश्रम का अनुमानित व्यय। इस पाठ में जैसा कि आप चित्र में भी देख रहे हैं, मोहनदास करमचंद गांधी इनसे सभी परिचित हैं। इन्हीं ने अपना आश्रम और उसका अनुमानित व्यय, अनुमानित का मतलब आश्रम को चलाने के लिए एक खर्चा जो होना है आश्रम में, हमें क्या क्या चीज़ की आवश्यकता पड़ती है आश्रम के रहने वाले लोगों के लिए, उनके वासियों के लिए, एक अनुमान लगाया उन्होंने कि उसको चलाने के लिए हमें किन किन वस्तुओं की आवश्यकता पड़ेगी और कैसे हम उसको खर्च करेंगे, उसका चलाएँगे। तो उनके विषय में ये सारा लेखा जोखा जो है, आश्रम का अनुमानित व्यय का मतलब है लेखा जोखा रखना। पाठ देखिए उनके द्वारा लिखित है। किसी भी संस्था को चलाने के लिए धन की आवश्यकता होती है, हम सब जानते हैं। तो वो एक ऐसी ही संस्था गांधी जी द्वारा अहमदाबाद में स्थापित आश्रम था। संस्था की स्थापना के संदर्भ में गांधी जी ने उसके परिचालन हेतु व्यय का जो लेखा जोखा तैयार किया, वही इस प्रस्तुत पाठ में वर्णित किया जा रहा है, वह उसी का वर्ण विषय है। आइए पाठ को विस्तार से पढ़ते हैं और उसके बारे में जो गांधी जी ने अपना लेखा जोखा तैयार किया था, जो व्यवस्था बनाई थी, उसके विषय में जानते हैं। आरंभ में संस्था, ब्रैकेट में लिखा है, आश्रम में चालीस लोग होंगे, उनका अनुमान था। कुछ समय में इस संख्या के पचास हो जाने की संभावना है, पचास लोग तक भी हो सकते हैं। हर महीने औसतन दस अतिथियों के आने की संभावना है। इस, इनमें तीन या पाँच सपरिवार, परिवार का मतलब सपरिवार का मतलब परिवार के साथ होंगे, जिनके पूरा परिवार साथ में होगा। इसलिए स्थान की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए कि परिवार वाले लोग अलग रह सकें और शेष एक साथ। इसको ध्यान में रखते हुए तीन रसोई घर हों और एक मकान कुल पचास हजार वर्ग फुट क्षेत्रफल में बने तो सब लोगों के लायक जगह हो जाएगी। ये उन्होंने अपना अनुमान लगाया। इसके अलावा तीन हजार पुस्तकें रखने लायक पुस्तकालय और अलमारियाँ होनी चाहिए। वो अपना सोच रहे थे कितना कितना क्या क्या होना चाहिए।
कम से कम पाँच एकड़ ज़मीन खेती करने के लिए चाहिए, जिसमें कम से कम तीस लोग काम कर सकें। इतने खेती के औज़ार चाहिए। जब काम करेंगे, खेती करेंगे तो उसके लिए औज़ार भी आवश्यक हैं। इनमें कुदालियाँ, पहाड़ों, फावड़ों और खुरपों की ज़रूरत होगी। बढ़ईगिरी के निम्नलिखित औज़ार भी होने चाहिए। पाँच बड़े हथौड़े, तीन वसूले, पाँच छोटी हथौड़ियाँ, दो एरन, तीन बम, दस छोटी छो, बड़ी छेनियाँ, चार रंदे, एक सालनी, चार केतियाँ, चार छोटी बड़ी बेधनियाँ, चार आरियाँ, पाँच छोटी बड़ी सडासियाँ, बीस रतल कीलें, छोटी और बड़ी, एक मोंगरा हथौड़ी, लकड़ी का हथौड़ा, मोची के औज़ार। विभिन्न प्रकार से संबंधित जो भी चीज़ों की आवश्यकता थी, उसकी उन्होंने एक सूची तैयार कर ली क्या क्या चाहिए किस किस काम में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, उन्होंने सबकी एक सूची तैयार की। मेरे अनुमान से इन सब पर कुल पाँच रुपया खर्च आएगा। इतनी चीज़ें जो उन्होंने लिखी, उस समय के हिसाब से बच्चों, आज के हिसाब से नहीं, आज तो एक भी चीज़ आपको पाँच रुपए की नहीं मिलेगी। तो उस समय के हिसाब से लगभग इतनी चीज़ों का खर्चा उन्होंने जोड़ा कि पाँच रुपए का खर्चा हो जाएगा। रसोई के लिए आवश्यक सामान पर एक सौ पचास रुपए खर्च आएगा, डेढ़ सौ रुपए का खर्चा उन्होंने बताया। स्टेशन दूर होगा तो सामान को यूँ को या मेहमानों को लाने के लिए बैलगाड़ी चाहिए। उस समय बैलगाड़ियाँ चला करती थी तो बैलगाड़ियों पर सामान लद करके आएगा। मैं खाने का खर्च दस रुपए मासिक प्रति व्यक्ति लगता है, लगाता हूँ। अनुमान किया, एक व्यक्ति पर महीने भर में लगभग दस रुपए का खर्चा होगा। मैं नहीं समझता कि हम ये खर्च पहले वर्ष में निकाल सकेंगे। वर्ष में औसतन पचास लोगों का खर्च छह हज़ार रुपए आएगा। पचास लोगों का जो खर्च वार्षिक होगा एक साल का, उसमें छह हज़ार रुपए पूरे उसका खर्चा आएगा। मुझे मालूम हुआ है कि प्रमुख लोगों की इच्छा ये है कि अहमदाबाद में यह प्रयोग एक वर्ष तक किया जाए। यदि ऐसा हो तो अहमदाबाद को ऊपर बताया गया सब खर्च उठाना चाहिए। मेरी मांग तो ये भी है कि अहमदाबाद मुझे पूरी ज़मीन और मकान सभी दे दे और बाकी खर्चे मैं कहीं और से या दूसरी तरह जुटा लूँगा।
अब चूँकि विचार बदल गया है, इसलिए ऐसा लगता है कि एक वर्ष का या इससे कुछ कम दिनों का खर्च अहमदाबाद को उठाना चाहिए। यदि अहमदाबाद एक वर्ष के खर्च का बोझ उठाने के लिए तैयार न हो तो ऊपर बताए गए खाने के खर्च का इंतज़ाम मैं कर सकता हूँ। चूँकि मैंने खर्च का ये अनुमान जल्दी में तैयार किया है, इसलिए ये संभव है कि कुछ मंदे मुझसे छूट गई हूँ, कुछ मदें मुझसे छूट गई हूँ। जल्दी में कुछ ना कुछ किसी ना किसी चीज़ की भूल हो जाती है और जब भूल हो जाती है, याद आती है, सामान आता है तो फिर वो उसका खर्चा भी ऊपर नीचे हो जाता है, कम और ज़्यादा हो जाता है। इसके अतिरिक्त खाने के खर्च के सिवा मुझे स्थानीय स्थितियों की जानकारी नहीं है, इसलिए मेरे अनुमान में भूलें भी हो सकती हैं। देखिए, बॉक्स में मैं आपको पढ़ के सुना दूँ, अहमदाबाद में स्थापित आश्रम का संविधान स्वयं गांधी जी ने तैयार किया था। इस संविधान के मसौदे से पता चलता है कि वो भारतीय जीवन का निर्माण किस प्रकार करना चाहते थे। आगे आइए, इधर देखिए, यदि अहमदाबाद सब खर्च उठाए तो विभिन्न मदों में खर्च इस तरह होगा। किराया बंगला और खेत की ज़मीन खेत की ज़मीन, किताबों की अलमारियों का खर्च, बढ़ई के औज़ार, मोची के औज़ार। बच्चों, आप देख रहे हैं, एक सूची तैयार है, इसमें घरेलू सामान लिखा है, यानी घरों में इस्तेमाल होने वाले कौन कौन सी चीज़ें, रसोई की कौन सी चीज़ें हैं, वो सब उन्होंने सोच सोच करके इसमें लिखी हैं कि चार पतीले, चालीस आदमियों का खाना बनाने योग्य, दो छोटी पतीलियाँ, दस आदमियों के योग्य, तीन पानी भरने के पतीले या तांबे के कलशे, चार मिट्टी के घड़े, चार तिपाइयाँ, एक कड़ाही, दस रतल खाना पकाने योग्य, तीन कछलियाँ, कलछियाँ, दो आटा गूंदने की परातें, एक पानी गर्म करने का बड़ा पतीला, तीन केतलियाँ, पाँच बाल्टियाँ या नहाने के का पानी रखने के बर्तन, पाँच पतीले के ढक्कन, पाँच अनाज रखने के बर्तन, तीन तैयां, दस थालियाँ, दस कटोरियाँ, दस गिलास, दस प्याले, चार कपड़े धोने के टब, दो छलनियाँ, एक पीतल की छलनी, तीन चक्कियाँ, दस चम्मच, एक करछा, एक इमाम दस्ता, मूसली, तीन झाड़ू, छह कुर्सियाँ, तीन मेजें, छह किताबें रखने की अलमारियाँ, तीन दवातें, छह काले तख्ते, छह रैक, तीन भारत के नक्शे, तीन दुनिया के नक्शे, दो बंबई अहाते के नक्शे, एक गुजरात का नक्शा, पाँच दुनिया के नक्शे, दो बंबई अहाते के नक्शे, एक गुजरात का नक्शा, पाँच हथकरघे, बढ़ई के औज़ार, मोची के औज़ार, खेती के औज़ार, चार चारपाइयाँ, एक गाड़ी, पाँच लालटेन, तीन कमोड, दस गद्दे, तीन चैम्बर पॉट, चार सड़क की बस्तियाँ, सड़क की बत्तियाँ। वैशाख बदी तेरह मंगलवार ग्यारह मई 1915 को उन्होंने ये तैयार किया। अब लिखा चौके का सामान, ये बताया गया, एक बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी ये भी होनी चाहिए लाने जा सामान के लाने ले जाने के लिए। एक वर्ष के लिए खाने का खर्च छह हज़ार रुपया। मेरा ख्याल है कि हमें लोहार और राजमिस्त्री के औजारों की भी ज़रूरत होगी। दूसरे बहुत से औज़ार भी चाहिए, किंतु इस हिसाब से मैंने उनका खर्च और शिक्षण संबंधी सामान का खर्च शामिल नहीं किया है। शिक्षण के सामान में पाँच छह देशी हथकरघों की आवश्यकता होगी। इस प्रकार से प्यारे बच्चों, मोहनदास करमचंद गांधी का ये आश्रम का अनुमानित व्यय लेखा जोखा नामक पाठ समाप्त हुआ। आइए इस पाठ से संबंधित हम लोग प्रश्नोत्तर देखते हैं। प्यारे बच्चों, कक्षा सात, हिंदी वसंत पाठ उन्नीस, आश्रम का अनुमानित व्यय। ये आप प्रश्न अभ्यास इसके देख रहे हैं। इसका पहला प्रश्न है, हमारे यहाँ बहुत से काम लोग खुद न करके किसी पेशेवर कारीगर से करवाते हैं, लेकिन गांधी जी पेशेवर कारीगरों के उपयोग में आने वाले औज़ार, छेनी, हथौड़े, बसूले इत्यादि क्यों खरीदना चाहते होंगे? उत्तर देखेंगे, हमारे यहाँ बहुत से काम लोग खुद न करके किसी पेशेवर कारीगर से करवाते हैं। लोगों की इसी मनोवृत्ति को परिवर्तित करने के लिए उन्हें स्वयं सेवा के कर्म में दीक्षित करने के लिए गांधी जी छेनी, हथौड़ा और वसूला आदि खरीदना चाहते होंगे। गांधी जी अपने आश्रम के अनुमानित व्यय को सफल बनाने के उद्देश्य से आश्रम में आने वाले हर व्यक्ति को स्वावलंबी तथा आत्मनिर्भर बनाना चाहते होंगे। प्रश्न नंबर दो देखेंगे बच्चों, इसमें गांधी जी जी की जीवनी या उन पर लिखी गई किताबों से उन अंशों को चुनकर लिखिए जिनसे गांधी जी के हिसाब किताब के प्रति उनकी चुस्ती का पता चलता है। गांधी जी समय के बहुत पाबंद थे। वे बचपन में हमेशा समय से स्कूल जाते थे और छुट्टी होते ही सीधे घर वापस आ जाते थे। वे अपव्ययी थे, अतः वे पैदल यात्रा अधिक करते थे। किताबों के प्रति भी उनकी चुस्ती व फुर्ती का पता चलता है। प्रश्न संख्या तीन है, इस अनुमानित बजट को गहराई से पढ़ने के बाद आश्रम के उद्देश्यों और कार्य प्रणाली के बारे में क्या क्या अनुमान लगाए जा सकते हैं? आश्रम के उद्देश्य और कार्य प्रणाली के बारे में निम्नलिखित अनुमान लगाए जा सकते हैं। पहला है, स्वावलंबन की भावना उत्पन्न करना। दूसरा, लोगों को परिश्रमी तथा उद्यमशील बनाना। चौथा, लोगों का सादा जीवन जीने की सलाह देना। और चौथा है, कम खर्च करने की आदत डालना। पांचवा, कृषि कार्य में लोगों को दक्ष बनाना। और छठा, श्रम के प्रति सम्मान की भावना जगाना। कार्य प्रणाली इसकी है। कार्य प्रणाली के बारे में कहा जा सकता है कि ये अपनी आपसी सहयोग पर चलेगी, सब लोग अपना कार्य स्वयं करेंगे। गृह कार्य के दो प्रश्न आपके समक्ष हैं। निम्नलिखित शब्दों में से प्रत्येक प्रत्यय और मूल शब्द अलग करना है। इन शब्दों में से प्रत्यय कौन सा है और मूल शब्द कौन सा है, दोनों को अलग करना के लिखना है। जैसे प्रमाणित, व्यथित, द्रवित, मुखरित, झंकृत, शिक्षित, मोहित और चर्चित। प्रश्न संख्या दो देखें, निम्नलिखित शब्दों में से प्रत्यय और मूल शब्द अलग अलग लिखिए। मौखिक, संवैधानिक, प्राथमिक, नैतिक, पौराणिक, दैनिक। प्यारे बच्चों, इस तरह से आपने देखा कि इस पाठ के सभी प्रश्नोत्तर भी आपने पढ़ लिए हैं। आशा है आपको ये सब समझ में आया होगा। आइए अगली वीडियो में हम आपसे पुनः मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।